आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमारा क्वेश्चन है which of the following can be the probability of an event. अब हम जानते हैं कि probability of an event lies between zero and one. क्यों? क्योंकि probability of an event का फॉर्मूला होता है number of favourable outcomes upon total number of outcomes. यही मतलब होता है, यही फॉर्मूला होता है probability of an event का। अब हम जानते हैं कि टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स तो हमेशा बड़ा ही होगा नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स से, यानी कि अगर हम देखें एक बैग में फाइव बॉल्स हैं, ठीक है, उसमें से टू रेड बॉल्स हैं एंड थ्री वाइट बॉल्स हैं, ठीक है। तो अगर हम probability of finding red balls देखें तो वो क्या हो जाएगा टू अपॉन फाइव, क्योंकि टोटल बॉल्स फाइव हैं और हम एक कोई भी बॉल निकाल रहे हैं और उसमें से कौन सी रेड होगी उसकी PROBABILITY है टू अपॉन फाइव, ठीक है। और अगर वाइट बॉल निकाल रहे हैं तो वो हो जाएगी थ्री अपॉन फाइव। तो यानी कि अगर फेवरेबल आउटकम्स हमेशा टोटल आउटकम्स से तो कम ही होंगे। अब देखो अगर तो पूरे बैग में सिर्फ फाइव बॉल्स हैं तो मैं सिक्स बॉल तो निकाल ही नहीं सकती, है ना। तो फेवरेबल आउटकम्स तो हमेशा कम ही होंगे टोटल आउटकम्स से, तो यानी ये जो फ्रैक्शन है हमारा ये वन से हमेशा छोटा ही होगा। और जीरो PROBABILITY कब हो सकती है, या तो हम कुछ भी ना निकालें, तो इसीलिए नेगेटिव तो हो ही नहीं सकती, या तो कुछ निकालेंगे या तो कुछ नहीं निकालेंगे, तो इसीलिए नेगेटिव भी नहीं हो सकती। तो हमारे पास जीरो से लेकर वन तक ही PROBABILITY के होने के चांसेस हैं कि PROBABILITY इनके बीच में ही लाई करेगी। तो अब हमारे कौन से कौन से ऑप्शंस नहीं हो सकते, देखो नेगेटिव नहीं हो सकता तो यानी ऑप्शन ए रॉन्ग है। 1.001 1 से बड़ा है तो ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट है। 18/23, 18/23 हो सकता है क्योंकि ये वन से छोटा है, तो इसीलिए ऑप्शन सी करेक्ट है। 8/7, 8/7 भी ग्रेटर देन वन है तो इसीलिए ऑप्शन डी भी रॉन्ग है, तो यानी हमारा आंसर है option C. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।